तो गाइस इस वेबसाइट पे ऑलमोस्ट 3.4 मिलियंस का ट्रैफिक है और सबसे ज़्यादा जो ट्रैफिक जनरेट होता है वो है यूएसए कंट्री का, उसके बाद इंडिया का। Hey guys, welcome back to another new video. आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होगा क्योंकि गाइस आज की वीडियो में आप सबके लिए बिल्कुल यूनिक और न्यू वेबसाइट लेके आऊँ जहाँ से आप ईजिली आप फ्री में थ्री dofollow backlinks आप क्रिएट कर सकते हो, वो भी इंस्टेंट अप्रूवल। और साथ ही साथ गाइस उस वेबसाइट से आप ट्रैफिक भी जनरेट कर सकते हो। तो गाइस वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो लास्ट तक जरूर वॉच करना। उससे पहले गाइस एक चीज़ मैं हमेशा बोलना चाहूँगा, ये चैनल जो है ये आपका और मेरा चैनल है जिसका नाम है Seo Smartkey. बैकलिंक्स के रिलेटेड, ट्रैफिक के रिलेटेड, रैंकिंग के रिलेटेड प्रॉपर SEO के वीडियोस आपको मिलती रहेगी इस चैनल के ऊपर, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो गाइस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और गाइस नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना। इसके अलावा जो भी आपके जो डाउट्स होंगे, क्वेश्चंस होंगे, आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट कर दो, या तो गाइस आप मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो गाइस जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ये वेबसाइट है जहाँ पे अभी हम एक dofollow backlinks हम क्रिएट करेंगे। उससे पहले गाइस इस वेबसाइट की D A, P A, spam score और डोमेन रेटिंग चेक करते हैं, उसके बाद ही इस पर बैकलिंक्स क्रिएट करते हैं। तो गाइस इस वेबसाइट की अगर मैं डी ए की बात करूँ, डी ए सेवेंटी वन है और पी ए आप देख पा रहे होंगे सिक्सटी एट है, लेकिन स्पैम स्कोर खाली वन परसेंट है। और इस वेबसाइट की डोमेन रेटिंग की बात करूं वो है 85। तो गाइस बहुत अच्छी वेबसाइट है, बहुत बड़ी वेबसाइट है। तो गाइस इस वेबसाइट में बैकलिंक्स कैसे बनाना है वो चीज़ मैं आपको बता दूंगा। तो गाइस जैसे आप वेबसाइट को ओपन करोगे सबसे टॉप पे जो है आपको साइन अप का ऑप्शन दिखेगा, आपको बस साइन अप पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप साइन अप पे क्लिक करोगे वहां पे बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, मीन्स आप एप्पल आईडी से आप लॉगिन कर सकते हो, मीन्स साइन अप कर सकते हो, गूगल से कर सकते हो, फेसबुक से कर सकते हो, या तो गाइस आप जो है मैनुअली भी आप कर सकते हो, means email ID, user name और पासवर्ड को एंटर करते हुए। तो गाइस यहाँ पे जो है मैं लॉगिन पे क्लिक कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ अकाउंट के गूगल के थ्रू। तो गाइस यहाँ पे जो मेरा जो अकाउंट है वो लॉगिन हो चुका है। लॉगिन होने के बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है टेल अस अबाउट यू करके। तो गाइस मैंने अदर पे सेलेक्ट करा, आप कोई भी ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे आपका ये ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा, सेलेक्ट होने के बाद इस तरह से आपको डैशबोर्ड आ जाएगा और यहाँ पे देख पा रहे होंगे साइड में जो है सबसे टॉप में आपको आइकॉन दिख रहा होगा। तो गाइस जैसे आप आइकॉन पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको पब्लिक प्रोफाइल का ऑप्शन दिखेगा, आपको बस पब्लिक प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपको एडिट प्रोफाइल पे आपको जाना है और यहाँ पे सारी चीज़ें आप एडिट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल प्रोफाइल इमेज, आपका बायो, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कम से कम आप तीन लिंक्स यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर सकते हो, मीन्स चार लिंक। तो गाइस सारी चीज़ें मैं यहाँ पे अपडेट कर दिया। तो गाइस तो गाइस यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेरा जो प्रोफाइल है वो प्रॉपर तरीके से मैंने अपडेट कर दिया। अपडेट करने के बाद यहाँ पे लिंक मेरा बिल्कुल लाइव हो चुका है। अब मैं एक लिंक को इंस्पेक्ट करके दिखा देता हूँ कि ये नो फॉलो या डू फॉलो है। तो गाइस इसको जो है इंस्पेक्ट पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे लिंक के आगे जो है नो ओपनर और नो नो।
रिफरल करके लिखा हुआ है, लेकिन नो फॉलो नहीं लिखा हुआ। अब कोई कोई भाई ऐसे भी हैं, कोई कोई सब्सक्राइबर या कोई कोई यूज़र्स ऐसे हैं जो ये चीज़ देख के वो मुझे कमेंट करेंगे कि भाई ये जो है आपने जो प्रोवाइड करा है ये नो फॉलो है। लेकिन गाइस मैं जो है मोस्ट टूल में चेक करता हूँ और मोस्ट टूल के थ्रू मैं आपको कंफर्म करता हूँ। मोस्ट जैसे आप मोस्ट टूल यूज़ करोगे, एक्सटेंशन यूज़ करोगे, वहाँ पर जो एक पेंसिल का आइकॉन होता है उस पर आप जैसे आप क्लिक करोगे फॉलोड का नो फॉलो का ऑप्शन दिख जाएगा। आपको बस फॉलोड पर आपको क्लिक करना है। फॉलोड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मोज ने भी कंफर्म कर दिया कि ये जो लिंक है ये फॉलोड लिंक है, मींस do follow link है। होपफुली गाइस आज का वीडियो बस इतना ही था। होपफुली गाइस आपको आज की वीडियो देखने के बाद आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर थोड़ा बहुत भी अगर आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो गाइस वीडियो को लाइक करके जरूर जाना और गाइस कमेंट करके जरूर बताओ कि आपको वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए या कौन से सबमिशन के ऊपर चाहिए। Thank you so much guys.